चलिए अब खबरों से थोड़ा आगे की तरफ चलते हैं, एक सीट की बात करते हैं। राज्य की प्रतिष्ठित लोकसभा सीटों में से एक टोंक सवाई माधोपुर में इस बार भी जोरदार मुकाबला देखने को मिलने वाला है। प्रधानमंत्री नरेंद्र modi सत्रहवीं लोकसभा का चुनावी शंखनाद यहीं से कर चुके हैं। वहीं प्रदेश congress अध्यक्ष congress अध्यक्ष सचिन पायलट के विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र टोंक होने पर अब टोंक सवाई माधोपुर लोकसभा सीट दोनों ही प्रमुख दलों के लिए प्रतिष्ठा का सवाल बन चुकी है। टोंक सवाई माधोपुर सीट 2008 के परिसीमन के बाद अस्तित्व में आई। ये लोकसभा सीट टोंक जिले की चार विधानसभा और सवाई माधोपुर जिले की चार विधानसभा सीट को मिलाकर बनाई गई है। वर्तमान में bjp के सुखबीर सिंह जौनपुरिया यहाँ के सांसद हैं और उन्हीं को भाजपा ने एक बार फिर मैदान में उतारा है। उनका मुकाबला congress के नमो नारायण मीणा से है। अनिल जी, कैसा मुकाबला मानते हैं आप टोंक सवाई माधोपुर में?
देखिए, जोधपुर का मुकाबला तो हाई प्रोफाइल है, क्योंकि मुख्यमंत्री के बेटे लड़ रहे हैं और केंद्र के मंत्री लड़ रहे हैं सामने।
जी।
लेकिन इस मुकाबले को मैं ज़्यादा रोचक और ज़्यादा पॉलिटिकली महत्वपूर्ण मानता हूँ, क्योंकि यहाँ सचिन पायलट का मुकाबला किरोड़ी सिंह बैंसला से हो रहा है।
जी।
ये सीट ऐसी है जहाँ पे गुजर भी खूब है मीणा भी खूब है। एक जनरल सीट है।
जी।
जनरल सीट पर congress ने एसटी को टिकट दिया है। नमोनारायण मीणा पहले यहाँ सांसद रह चुके हैं।
जी।
उन्होंने जब चुनाव जीता था तो किरोड़ी सिंह बैंसला को हराया था तीन चार सौ वोटों से मात्र लोकसभा का चुनाव। तो अब किरोड़ी सिंह बैंसला मैदान में तो नहीं है, पर वो bjp में सामने वाले उम्मीदवार के साथ हैं, सुखबीर सिंह जौनपुरिया के साथ।
जी।
और सुखबीर सिंह जौनपुरिया के पास साधनों की कोई कमी नहीं है, निवर्तमान सांसद हैं और हरियाणा से आते थे पहले, लेकिन अब तो Rajasthan के हो गए एक तरह से, दो तीन चुनाव लड़ ली यहाँ पे।
जी। जी।
तो वो गुजर हैं और ये मीणा है। इस चुनाव को देखिए, और गुजर के साथ गुजर नेता किरोड़ी सिंह बैंसला जुड़ गए bjp में, लेकिन यहाँ मीणा के साथ पीसीसी चीफ और गुजर नेता पायलट, राजेश पायलट के पुत्र और डिप्टी सीएम इसी इलाके से एमएलए हैं, टोंक से वो हैं। तो मीणा वोटों का पोलराइजेशन होगा ये तो सुनिश्चित है। साढ़े तीन लाख से ऊपर मीणा वोट हैं इस इलाके में। पर जनरल सीट पर एसटी को जनरल कास्ट के लोग कितना वोट देंगे, एक। दूसरा, सवाई माधोपुर में और टोंक में बड़ी संख्या में मुस्लिम मतदाता हैं और ऐसी मतदाता भी बहुत हैं। तो ये जो चंक है, अगर गुजर वोट सचिन पायलट खींच के ला पाए अपनी पार्टी के साथ, जो कि उनकी लीडरशिप की परीक्षा भी एक तरह से, किरोड़ी सिंह बैंसला और सुखबीर सिंह जौनपुरिया दोनों गुजर हैं, कैंडिडेट भी गुजर है और उनका उनका कर्नल भी <laughs> गुजर है, लेफ्टिनेंट उनका गुजर है।
जी। जो जी। जी।
तो फिर और हरीश मीणा भी इस इलाके से विधायक हैं, देवली से, देवली उनियारा से।
जी।
हरीश मीणा नमोनारायण मीणा के सगे छोटे भाई हैं और पिछले पांच साल bjp के सांसद है दौसा से।
वो चुनाव से, विधानसभा चुनाव से ठीक पहले congress में आए, टिकट मिला और एमएलए बन गए। तो हरीश मीणा के लिए भी प्रतिष्ठा का प्रश्न है कि वो इस इलाके के एमएलए, उनका सगा बड़ा भाई चुनाव लड़ रहा है, जो केंद्रीय मंत्री रह चुका, दोनों भाई डीजीपी रह चुके हैं Rajasthan पुलिस में, नमोनारायण मीणा भी, गिरीश हरीश मीणा भी। तो दोनों भाइयों को, जो दोनों सांसद रह चुके, इनमें से एक मंत्री रह चुका और मीणा बहुतायत में वोट हैं, इसके बावजूद एससी भी हैं, मुस्लिम भी हैं, फिर भी एक कड़ी चुनौती पेश हो रही है सुखबीर सिंह जौनपुरिया की तरफ से।
जी।
उसमें सचिन पायलट की प्रतिष्ठा भी दांव पर लगी है और नमोनारायण मीणा की भी लगी है। और मीणा वोट पोलराइज होगा, इसमें कोई शक नहीं है मेरे को, वहां जो धारा बह रही है।
जी।
पर गुजर वोट डिवाइड होगा या नहीं होगा, यही प्रश्न वहां का भविष्य तय करेगा। क्या गुजर नेता अपने सचिन पायलट के साथ जो पीसी चीफ हैं बने रहेंगे या कि किरोड़ी सिंह बैंसला उनको bjp की तरफ मोड़ने में कामयाब होंगे, इसी पर इस कॉन्स्टिट्यूएंसी का भविष्य निर्भर करेगा। तो ये पॉलिटिकली हाई प्रोफाइल हो गई। पॉलिटिकली मतलब कि सचिन पायलट का इन्वॉल्वमेंट है, खुद एमएलए वहां से, हरीश मीणा वहां से एमएलए जो सगे छोटे भाई हैं, नमोनारायण मीणा पूर्व में केंद्रीय मंत्री रह चुके हैं, और किरोड़ी सिंह बैंसला bjp के लेफ्टिनेंट बन के उधर कर्नल बन के खड़े हो गए हैं।
जी। जी।
तो इसलिए कुल मिलाकर पॉलिटिकली वाइब्रेंट सीट मानता हूं मैं इसको, राजनीतिक रूप से बहुत ही चमक देने वाली सीट।
जी अनिल जी, ये सारे जातीय समीकरण की बात हुई, कोई और भी आ, मुद्दा है यहाँ पर?
हाँ, टोंक में रेल नहीं ला पाए सुखबीर सिंह जौनपुरिया ने वादा किया रेल लाने का टोंक में।
जी।
टोंक पानी की कमी से भी जूझ रहा है, जबकि बीसलपुर बांध वही है, और टोंक में रेल भी नहीं ला पाए वो वादा करने के बावजूद।
जी।
केंद्र में उनकी सरकार थी, राज्य में उनकी सरकार थी, और हमें नहीं मालूम कि उन्होंने क्या ऐसा बड़ा काम किया जिसके बूते वोट मांग रहे होंगे, पर वो वो मतलब कोई ऐसा ध्यान में नहीं पड़ रहा।
जी।
हमने कहा भी हमारे संवाददाताओं को कि वहाँ से उनसे बात करके बताएं, ध्यान में आए, लेकिन रेल नहीं आना टोंक में, इस वादे को ना निभाना उन्हें भारी पड़ सकता है, इसमें कोई दुराई नहीं। अभी की तारीख में आठ विधानसभा क्षेत्र हैं इस सीट में, उसमें से छह विधानसभा क्षेत्रों में congress जीती विधानसभा चुनाव में, एक में bjp जीती है और केवल मालपुरा में, और एक पर निर्दलीय जीते हैं रामकेश मीणा, वो निर्दलीय भी congress के साथ हैं इस वक्त।
जी। जी।
तो मान लें सात सीटें, सात विधायक इस वक्त आठ में से congress के साथ हैं, और सचिन पायलट डिप्टी सीएम है, वो भी वहीं से विधायक हैं, हरीश मीणा भी वहां से विधायक हैं, जो छोटे भाई हैं सगे, और बहुतायत में मीणा वोट हैं। तो अब इस सबको देखते हुए जौनपुरिया को कई सवालों का जवाब भी देना पड़ेगा कि पाँच साल में उन्होंने क्या काम किया, क्या नहीं किया। लेकिन कर्नल का साथ मिलने के बाद वो कितने खड़े रह पाते हैं मैदान में, कितना मुकाबला कर पाते हैं, आने वाला वक्त बताएगा।
जी।
पर बहुत ही दिलचस्प, रोचक, राजनीतिक रूप से दूर तक बात निकली है तो दूर तक जाएगी, ऐसा होगा इस चुनाव का नतीजा।
तो कुल मिला के जो टोंक सवाई माधोपुर सीट है वो पॉलिटिकल रूप से हॉट सीट बनी हुई है।